Good morning students, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science and engineering department, GPC Dungarpur. TTC LRDC द्वारा निर्देशित ई लेक्चरर्स में आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ऑपरेटर्स के बारे में। इससे पहले हम वीबी डॉट नेट का इंट्रोडक्शन देख चुके हैं, उसके वेरिएबल्स के बारे में देख चुके हैं, क्लासेस क्या होती है, ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं। ऑपरेटर्स को हम इस वीडियो में अच्छे से समझेंगे। ऑपरेटर क्या होता है? ऑपरेटर एक सिंबल होता है जो कंपाइलर को बताता है कि कौन सी स्पेशल मैथमेटिकल या लॉजिकल जो ऑपरेशन है, मैनिपुलेशन है, वो परफॉर्म करना है। वीबी डॉट नेट में खूब सारे बिल्ट इन ऑपरेटर्स होते हैं जो फॉलोइंग टाइप्स के ऑपरेटर्स हैं। अरिथमेटिक ऑपरेटर्स हैं, कंपैरिजन ऑपरेटर्स हैं, लॉजिकल बिट वाइज ऑपरेटर्स हैं, बिट शिफ्ट ऑपरेटर्स हैं, असाइनमेंट ऑपरेटर्स हैं, मिसेलनियस ऑपरेटर्स हैं। अरिथमेटिक ऑपरेटर्स, अरिथमेटिक ऑपरेटर्स हैं वो हम देखेंगे अभी। अब इसमें इसको समझने के लिए हम अज्यूम कर लेते हैं कि ए और बी दो वेरिएबल हैं और ए की वैल्यू टू है और वेरिएबल बी की वैल्यू सेवन है। तो पहला जो ऑपरेटर है वो पावर का है, cap symbol, raises one operand to the power of another. तो B raises to A will give forty nine. कैसे? बी कैप सिंबल ए, मतलब बी की पावर ए, तो बी की वैल्यू कितनी है? सेवन, और पावर कितनी ले जाएगी? टू, तो सेवन की पावर टू, सेवन का स्क्वायर हो गया फोर्टी नाइन। फिर प्लस, प्लस क्या करेगा? ऐड करेगा दो ऑपरेंड्स को, तो operands A plus B, A कितना है? टू, बी है seven, two plus seven nine. Minus subtract करेगा सेकंड ऑपरेंड को फर्स्ट में से, A minus B, two minus seven equal to minus five. Star multiply करेगा बोथ ऑपरेंड्स को, टू स्टार सेवन, तो two into seven fourteen. Slash divide करेगा one operand by another and return a floating point result. तो B divide by A, seven divide by two, three point five.
Backslash divide one operand by another and return an integer. तो फॉरवर्ड स्लैश है वो भी डिवाइड करने का काम कर रहा है, बैकस्लैश भी डिवाइड का ही, लेकिन फॉरवर्ड स्लैश है वो जो आउटपुट देगा वो देगा फ्लोटिंग पॉइंट, और बैकवर्ड स्लैश है वो देगा integer. M O D modulus, modulus operator remainder of after an integer division, integer division के बाद में तो सेवन मॉडुलस टू, तीन बार भाग गया, एक रिमाइंडर बच गया, शेषफल एक बच गया, तो मॉडुलस क्या देगा, शेषफल रिमाइंडर देगा, तो वो वन हो जाएगा। अब ऑपरेटर्स को हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मॉड्यूल ऑपरेटर्स, एक मॉड्यूल बनाया ऑपरेटर्स के नाम से, मेन फंक्शन बनाया, मेन के हमने A B P C D integer type के वेरिएबल्स लिए, ए के अंदर ट्वेंटी वन, बी में टेन और पी में two, C equal to A plus B, C equal to A minus B, C equal to A star B, D equal to A divide B, C equal to A, ये बैक स्लैश बी हो गया। ये सारे ऑपरेटर्स हमने लगाए इसके अंदर, और जब इसको कंपाइल करेंगे, रन करेंगे तो इसके आउटपुट आ जाएंगे। अब ऑपरेटर्स के बाद में हम नेक्स्ट इसमें देखते हैं डेटा टाइप्स कौन-कौन से अवेलेबल होते हैं वी बी डॉट नेट के अंदर। वी बी डॉट नेट में डेटा टाइप्स है बूलियन, बूलियन है उसमें ट्रू या फॉल्स हो सकता है, बाइट एक बाइट का होता है, रेंज है जीरो से दो सौ पचपन, ये अनसाइंड होगा। केयर टू बाइट का होगा, डेट है वो एट बाइट का होगा, decimal sixteen byte, double eight byte का होगा, इंटीजर चार बाइट का, लॉन्ग आठ बाइट का, ऑब्जेक्ट है वो चार बाइट का होगा थर्टी टू बिट प्लेटफॉर्म पर, और आठ बाइट का होगा सिक्सटी फोर बिट प्लेटफॉर्म पर। एस बाइट वन बाइट का, एस शॉर्ट, शॉर्ट होगा टू बाइट का, सिंगल होगा चार बाइट का। स्ट्रिंग डिपेंड करेगा इम्प्लीमेंटिंग प्लेटफॉर्म पर, you integer चार बाइट, you long आठ बाइट। तो ये कुछ टाइप्स हैं। अब एक्सेस कंट्रोल्स कौन-कौन से हैं, public, private, protected, friend protected. तो पब्लिक, पब्लिक कीवर्ड क्या करेगा, तरीका क्या है, पब्लिक क्लास और क्लास का नेम। तो पब्लिक में क्या होगा, declaration statement specify that the state element can be accessed from code anywhere in the same project.
अगर हमने किसी क्लास को पब्लिक बना दिया तो उस प्रोजेक्ट के अंदर कहीं से भी हम उसको एक्सेस कर सकते हैं। Protected protected keyword statement specify करेगा कि जो एलिमेंट है उसको एक्सेस करेगा only from within the same class और from a class derived from this class. तो किसी क्लास को हमने प्रोटेक्टेड बना दिया तो उस क्लास के अंदर से हम उसको एक्सेस कर सकते हैं और उसकी कोई भी चाइल्ड क्लास एक्सेस कर सकते हैं। फ्रेंड फ्रेंड है वो with in the same class में से एक्सेस किया जाता है, सेम असेंबली में से, but not from outside the assembly. तो सेम असेंबली में से कोई भी क्लास है उसको एक्सेस कर सकती है, लेकिन उसके बाहर की कोई भी नहीं कर पाएगी। ये फ्रेंड होता है प्रोटेक्टेड फ्रेंड। प्रोटेक्टेड और फ्रेंड दोनों साथ में आ जाएँगे तो स्टेटमेंट स्पेसिफाई करेगा कि element can be accessed either from derived class और from within the same assembly. Private, private में तो only within the same module class या स्ट्रक्चर में से ही कर सकता है, बाहर से कोई एक्सेस नहीं कर सकता। प्राइवेट प्रोटेक्टेड, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड दोनों साथ में आ गए। ये स्पेसिफाई करेंगे element can be accessed only from within the same class as well as from derived classes found in the same assembly as the containing class. Thank you.